हेलो एवरीवन, सब कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बढ़िया होंगे। अगर आप इस साल IP University के लिए अप्लाई कर रहे हैं कुछ कोर्सेज के अंदर, जैसे कि MBA, BBA, LLB, BTech course के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है IP University की तरफ से। आप लोगों का Online Counselling का प्रोसेस बहुत जल्दी स्टार्ट होने जा रहा है। जी हाँ, अगर आपने IP University का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर दिया है तो अब आप लोगों को उनकी Online Counselling का जो प्रोसेस है वो अटेंड करना होगा। तो आप लोगों की जो Online Counselling है एमबीए कोर्स के लिए, एलएलबी के लिए, एलएलएम एंड बीटेक कोर्स के लिए स्टार्ट होने जा रही है। अभी Online Counselling क्या होती है मैं थोड़ा सा आप लोगों को समझा देता हूँ। Online Counselling के अंदर आप लोगों को अपने कॉलेज का सिलेक्शन करना होता है, एक प्रेफरेंस शीट अपनी देनी होती है। प्रेफरेंस शीट के अंदर आप लोगों को डालना होता है अपने कॉलेजेस का नाम कि मेरे इस रैंक के बेसिस में मेरे को इस कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है। तो अगर आप एडमिशन के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं तो आप लोग प्रेफरेंस शीट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। मैंने आप लोगों के लिए एक प्रॉपर प्रेफरेंस शीट बनाई है जिसके अंदर आप लोगों के आपके रैंक के अकॉर्डिंग आपको किस कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है उसकी एक प्रॉपर लिस्ट आप लोगों को मिल जाती है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। आप इन तीनों ही कोर्सेज के लिए अपनी प्रेफरेंस शीट भी रेडी करवा सकते हैं इन एडवांस, ताकि आप लोगों को आगे Online Counselling के प्रोसेस में प्रॉब्लम ना आए। तो देखिए इसमें होगा क्या, जैसे कि आपने अभी एमबीए CAT के बेसिस पे स्टार्ट करेगा काउंसलिंग, और जो एलएलबी है उसके लिए CLAT के स्कोर के बेसिस पे एडमिशन होगा। एलएलएम के अंदर जो है CLAT पीजी का स्कोर लिया जाएगा, बीटेक के अंदर जेईई मेंस का स्कोर लिया जाएगा। जो स्टूडेंट सोचते हैं कि इन कोर्सेज के अंदर इनका एंट्रेंस एग्जाम होगा, तो मैं आपको बता दूं बीटेक का जो है एंट्रेंस एग्जाम बिल्कुल भी नहीं होगा, CLAT का एंट्रेंस एग्जाम बिल्कुल नहीं होगा। एमबीए का जो एक सेकेंडरी कोर्स है CMAT लिया जाएगा, उसके बाद CET के बेसिस पे आप लोगों का जो है सीट्स को फिल करा जाता है, और लॉ के लिए CLAT यूजी और पीजी का स्कोर लिया जाएगा। अब देखिए आपने इनका एप्लीकेशन फॉर्म फिल करा होगा पंद्रह सौ रुपये का। अगर आपने ये फॉर्म फिल कर दिया है तो अब आपको डायरेक्टली अपना काउंसलिंग के लिए अंदर रजिस्ट्रेशन करवाना है। तो यहाँ पे भी दो चीज़ें हैं, जो स्टूडेंट अपना काउंसलिंग का फॉर्म फिल कर चुका है उसको सीधा काउंसलिंग के अंदर पार्टिसिपेट करना है एक हज़ार रुपये दे के, ठीक है, एक हज़ार रुपये दे के आपको अब इनकी Online Counselling के अंदर पार्टिसिपेट करना होगा। ये पोर्टल आप लोगों का उन्नीस तारीख को ओपन होगा, पच्चीस तारीख को क्लोज कर दिया जाएगा। तो आपको छः दिन मिल रही हैं अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करने के लिए। अब यहाँ पे कमाल की बात ये भी है, जो स्टूडेंट अपना एप्लीकेशन फॉर्म IP University का मिस कर देता है वो यहाँ पे डायरेक्टली पच्चीस सौ रुपये दे के अपना पेमेंट करके आगे बढ़ सकता है इस काउंसलिंग प्रोसेस के अंदर। अब आगे की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे बाईस तारीख से लेके उनतीस तारीख के बीच में आप लोगों के डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन होगी। जो भी स्टूडेंट अपने माइनॉरिटी के डॉक्यूमेंट्स डालेगा, S C, S T, O B C, Kashmiri migrant, P W D, defence, Jain minority, किसी भी माइनॉरिटी में अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो उसके लिए अपने डॉक्यूमेंट भी अपलोड करना होते हैं Online Counselling के प्रोसेस के अंदर रजिस्ट्रेशन करते टाइम। तो वो डॉक्यूमेंट भी आप लोगों को यहाँ पे प्रेजेंट करने होते हैं, जिसकी वेरिफिकेशन आप लोगों की हो जाएगी बाईस से उनतीस तारीख के बीच में। देन आपका स्टार्ट होगा चॉइस फिलिंग का प्रोसेस। तो कुल मिला के अभी आपका जो बीस दिन का प्रोसेस है, डेट है, आप लोगों को ये जो टाइम ड्यूरेशन दिया जा रहा है। बाकी जो आप लोगों का शेड्यूल है चॉइस फिलिंग का वो अभी आना बाकी है। चॉइस फिलिंग के अंदर आपसे अपने कॉलेजेस की चॉइसेस मांगी जाएगी। तो ये चॉइस फिलिंग का जो ड्यूरेशन है इसको थोड़ा सा आप लोग देख के चलिए कि कभी स्टार्ट होती है, क्योंकि यही सब चीज़ होती है छोटी छोटी ध्यान में रखने वाली। आपने CLAT दिया है, आपने जेईई मेंस दिया है, आपको बीटेक में एडमिशन लेना है, आपको एमबीए प्रोग्राम में एडमिशन लेना है, but still you have to focus on these important dates. अगर आपने डेट्स मिस कर दी तो आप लोगों की सीट कोई और भी आगे आके क्लेम कर सकता है। तो ये थी डिटेल्स आप लोगों की Online Counselling Process की और डेट्स की, इंपॉर्टेंट जो डेट्स जो आप लोगों की आ चुकी है। बाकी सीईटी वाले जो स्टूडेंट है उनको अभी अपना एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है और एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए इवन आप एमबीए CET की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो जुड़ जाइए Higher Education के साथ, जिसमें हमारा लाइव बैच स्टार्ट है, ऑनगोइंग है, जिसके अंदर बहुत ही नॉमिनल अमाउंट के अंदर विद डिस्काउंट आप लोगों को जो है प्रोवाइड कराए जा रहे हैं हमारे कोर्सेज। तो लाइव क्लासेस के थ्रू आप लोगों की प्रिपरेशन होती है, यहाँ पे जुड़ जाइए हमारे साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के एजुकेशन कंटेंट के साथ। Bye bye, take care, thank you so much.